जैराम जीगी दोस्तों, सभी बड़ों के चुलणों में ब्रणाम और छोटों को धेर सारा प्यार, आपका दिन सुब हो, मंगल मैं हो, प्रभू से ही कामना है आज हम बात करेंगे रुद्राक्ष के बारे में, कि रुद्राक्ष क्या है, क्या होता है रुद्राक्ष का प्रियोग और किन-किन चीज़ों में हम रुद्राक्ष का प्रियोग कर सकते हैं उससे पहले जो मेरे नए सुनने वाले शोता हैं वो कृपय मेरे चैनल को सस्क्राइब करें लाइक करें और शेयर करें अधिक से अधिक ताकि हर किसी के पास यह अच्छी इंफोर्मेशन पहुंच सके रुद्राक्ष के बारे में पुराणों में ये माना जाता है कि ये रुद्राक्ष बहुत ही पवित्र चीज है बहुत ही पवित्र चीज जो हर तरह की नकारात्मक जो चीज़ें उनको दूर करती है ये माना जाता है कि बोलन बोलिना जो थे उनके अश्रू जो थे वो जब पृत्वी पर गिरे तो उनसे रुद्राक्ष के पेड़ की उत्वत्ति हुई मात्र रुद्राक्ष के पेड़ के दर्शन से ही भगवान ने कहा है कि बहुत सारे आपके जो कर्म हैं वो कट जाते हैं और आपको सुब फलों की प्राप्ति होती है और रुद्राक्ष जादतर हमारे यहां पर नेपाल वगरह में बहुत अच्छा रुद्राक्ष होता है और उसे रुद्राक्ष के पहनने से आपको बहुत अच्छा लाब होता है हमारे देश में कई लोग रुद्राक्ष को एक डोहंग और ढकोस लेकी तरह लेते हैं यहां तक कि कई रिसाज सेंट्रों में तो रुद्राक्स की गोलिया बनाकर भी जो है पेशेंट को खिलाई जाती हैं उसे बहुत अच्छे इंप्रूमेंट मिले हैं जिन लोगों का नर्व सिस्टम बिल्कुल खराब हो गया था काम नहीं करता था उन में भी दीरे-दीरे पर योग कम करता हो तो अच्छा है आप सात्विक तरीके से रहते हो तो रुद्राक्ष आपको बहुत अच्छा फल देता है अब मैं आपको बताता हूं कि रुद्राक्ष के क्या-क्या फल है सबसे पहली बात तो रुद्राक्ष हमारी एक आगरता को concentration पावर को बहुत अच्छा करता है अगर किसी बच्चे की या बड़े की कंसेंट्रेशन पावर कम है उसको याद नहीं रहती कोई चीज एक आगरता सकती बहुत कम है तो रुद्राक्ष को धारण करें एक बात याद रहें रुद्राक्ष पहनने का कोई साइड इफेक्ट नह बहुत अच्छा परिणाम देता है हमारी कंसेंट्रेशन पावर को रुद्राक्ष बहुत अच्छा करता हिं कुरिये Pittsburgh को बहुत सब्सक्राइट बहुत थे क्रता है रुद्राक्ष हमारे अंदर के एमिन्मेνिंटी शिस्टम यो एमिनिटी पावर जो थे उसको बहुत अच फील करते हैं या उनके अंदर नेगेटिव थोट आते हैं ऐसा व्यक्ति भी अगर रुद्राक्ष को धारन करें तो उससे उसे बहुत लाव होगा अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा गुसा आता है बहुत ज़्यादा गुसा रहता है हाईपर रहता हमेशा ऐसा व्यक्ति भी अगर रुद्राक्ष को धारन करें तो उससे बहुत अच्छा लाव मिलता है उसके उसे बहुत अच्छे फल मिलते हैं कई बच्चे जिनको पढ़ने में बहुत प्रॉबलम होती है उन्हें याद नहीं होता स्मण सकती बहुत कमजूर है उन्हें भी रुद्राक्स को दारण करना चाहिए रुद्राक्स एक अधबुद चमतकारी फल है या कह सकते हो आप बहुत अच्छी चीज है जो भगवान के दुवारा इस संसार में लाए गई आप उसका प्रियोग जितना करोगे आपको बहुत अच्छा लाव होगा लेकिन बात एक याद रखने वाली ये है कि आजकर मार्किटों में डुपलिकेट रुद्राक्स मिलते हैं मैंने तो प्लास्टिक के रुद्राक्स तक बिखते देखे हैं उन्लाइन इसलिए ध्यान आपको ये भी बताऊंगा कि किस ग्रह के लिए कौन सा रुद्राक्स धारण किया जाता है पर अगर मुझे समय मिला तो मैं हर रुद्राक्स के गुणों के बारे में भी बताऊंगा कि एक मुखी रुद्राक्स के क्या गुण है दो मुखी के क्या है तीन के क्या है हर एक र मंगल में हूँ जे राम जी राम जी राम